एनालसीस फैल दोस्तों और हो गया खेल सब फैल HDX Nifty 56 पॉइंट नीचे कार्ज कर रहा है अगर वहीं हम देखे NASDAQ Features तो ये भी 120 पॉइंट नीचे कार्ज कर रहा है NASDAQ डाउजल्स की बात करें तो ये भी 68 पॉइंट नीचे कार्ज कर रहा है खुला तो बढ़िया इस्तिती में लेकिन लास्ट में जाते जाते इसलिए आपको कल का स्टोक मार्केट बड़ी फ्लैक्च्वेट और बड़ी साउधानी से नहीं किये तो आपका खेल बिगड़ सकता है अगर हम बात करेंगे इंडेक्स की नेश्डेक कंपोजिट की तो ये भी नेश्डेक जो नीचे आप देख लिजिए किस तरह का रफ्तार है इसका मतलब कि आईटी सेक्टर निफ्टी बिप्टी निफ्टी बैंक बढ़ेंगे तो जरूर लेकिन आपको इस तरह का खेल अब नहीं देखने को भी लेगा इसका मतलब कि निफ्टी फिर 17,770 के आसपास जाकर बंद हो सकता है और निफ्टी बैंक की बात करें तो निफ्टी बैंक भी आपको लगबग 40 से 100 पॉइंट नीचे मतलब फ्लाइट रहेंगे करका स्टोक मार्केट ये ब्रेकिंग निफ्टी और सबकी एनालसिस हो गई फेल क्योंकि एरूपी और अमेरिकिस मार्केट ने कर दिया खेल दुस्तों और ये खेल जो है बहुत ही महांगा पड़ेगा ट ट्रेडर सावधार नहीं रहेगे तो बड़ी नुक्सान हो सकता है बड़ी भारी और आपको मैं दिखा दूँ एस्जेक्स निफ्टी जो है थस्डे निफ्टी एस्पाइरी और निफ्टी बैंक दोनों की स्तिति कल डाउन रहने वाली है ये भी जान दीजिए तो इसका मत स्टी बैंक एक तालीस हजार के आसपास नहीं थोड़ा सा उपर एक तालीस हजार दोसों का खेल देखने को मिल सकता है क्योंकि नश्डाइक की बात करें तो ये बड़िया इस्तिति में था खुला तो था बड़िया मार्केट और ये आपको कि दो पहर में कार्ज कर रहा था लगबग अमेरिकी समया उन्साल कि अधार साथ बज़े की बात है ये बड़िया इस्तिति में था लगबग बारह जार सोरी तेरह जार तीन सब्सक्राइश की बात करेंगे तो नेश्डेक फीचर्स और डाउजन्स फीचर्स दोनों लाल न लाल निशान में दोस्तों तो ये खेल आपको जरू समझना चाहिए जय हिंग जय वारत बंदे मात्रम साथ बेज़े सुबा बीडियो आएगा निप्टी बैंक और निप्टी फिप्टी कितना नीचे जाएगा अब तो फाइनल हो गया दोस्तों कि नीचे की तरफ इसका मत